तो देखिएगा जो पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है तो इस प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? तो जो द्वैतवाद है, इसके प्रवर्तक आचार्य के बारे में पूछा गया है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि जो द्वैतवाद चलाया गया था, ये आपके मध्वाचार्य के द्वारा चलाया गया था। थोड़ा सा आपको ब्लर दिखाई दे रहा होगा क्योंकि पीडीएफ का जो क्वालिटी थी उतनी अच्छी मेरे पास नहीं थी, तो आप मेरी जो आवाज़ पर फोकस करना। द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन है? मध्वाचार्य। इसके पश्चात जो कई बार ये भी प्रश्न पूछा जाता है, शुद्धाद्वैतवाद इसके प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो जो शुद्धाद्वैत है, कई बार इसके विष्णु स्वामी भी माने जाते हैं और कई बार अगर मान लीजिए विष्णु स्वामी विकल्प में है तो उस पर टिक करिएगा, अगर विष्णु स्वामी स्वामी ना होकर बल्लभाचार्य हो तो उस पर भी आप टिक कर सकते हैं। और जो अपने रामानुजाचार्य है, इनके द्वारा श्री संप्रदाय चलाया गया था। फिर अगला जो प्रश्न है यहाँ पर दस, देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? जो देवनागरी लिपि है, इसके विकास के बारे में पूछा गया है कि इसका विकास किस लिपि से हुआ है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा तो देवनागरी लिपि का विकास हुआ है ब्राह्मी लिपि से, सी यहाँ सही होगा। इसके पश्चात जो अगला प्रश्न है आठ, तो इसमें जो सही पूछा गया है कि निम्न रचनाओं को आरोही कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा आरोही क्रम के लिए तो वो हो जाएगा आपका विकल्प ए। सबसे पहले आएगी रसिक प्रिया, फिर रामचंद्रिका, फिर कवि प्रिया और सबसे अंत में रतन बाबनी। ये सारी की सारी रचना किसकी है? केशवदास की रचना है और ये क्रम यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, आंधी के आम मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो जो आंधी के आम मुहावरे का सही अर्थ होगा तो इसमें सही विकल्प हो जाएगा का विकल्प ए, सस्ती चीज। तो फिर इसके पश्चात अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या नौ। इसमें क्या पूछा गया है? तो इसमें पूछा गया है इनमें से अवधि किसके अंतर्गत आती है? तो जो आपकी अवधि बोली आएगी तो ये आएगी आपके पूर्वी हिंदी के अंतर्गत, विकल्प यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है बारह, चौरासी वैष्णवन की वार्ता किस भाषा में लिखी गई रचना है? पहले तो ध्यान रखना है कि जो चौरासी वैष्णवन की वार्ता है ये एक गद्य रचना है और किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये आपके जो स्वामी विठलनाथ थे, इनके पुत्र गोसाई गोसाईनाथ के द्वारा या फिर गोसाई दत्त और कई जगह गोसाईनाथ भी दिया जाता है, उनके द्वारा लिखी गई थी। और जो किस भाषा में लिखी गई थी? तो बारह का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी, ब्रज भाषा में।
तो इसके रचनाकार कौन होंगे? गोसाई गोकुलनाथ, ठीक है, ये ध्यान रखना, गोसाई गोकुलनाथ, ये विट्ठलनाथ जी के पुत्र थे। अगला प्रश्न है तेरह, ड्राफ्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? तो जो तेरह का सही विकल्प हो जाएगा, ड्राफ्ट को हिंदी में कहा जाता है प्रारूपण, विकल्प ए यहाँ सही होगा। अगला प्रश्न है चौदह, मुख्य रूप से क्रिया के कितने भेद हैं? तो मुख्य रूप से क्रिया के कितने भेद माने जाते हैं? दो, सकर्मक और अकर्मक। अगला प्रश्न है पंद्रह, ज किस वर्ग का व्यंजन है? तो जो ज है ये किस वर्ग का व्यंजन है ये पूछा गया है, तो सही विकल्प होगा तालव्य व्यंजन का, बी सही विकल्प। अगला प्रश्न है सोलह, शुद्ध रूप लिखिए या पहचानिए। तो यहाँ पर स्वास्थ्य बताना है कि किस रूप में शुद्ध होगा। तो जो स्वास्थ्य का सही रूप होगा तो विकल्प डी के अनुसार स्वास्थ्य इस तरह से लिखा जाता है। अगला प्रश्न है सत्रह, बिसलदेव रासो किस श्रेणी का काव्य है? तो जो बिसलदेव रासो है ये आपका कैसा काव्य है? ये होगा आपका गेय काव्य, विकल्प सी यहाँ पर सही होगा। इसके पश्चात अगला प्रश्न देखिएगा, अगले प्रश्न में क्या पूछा गया है। इसके पश्चात अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या अठारह। तो इसमें आपसे पूछा गया है आलाखंड के रचयिता कौन है। काफी बार इस प्रश्न को हम देखते थे, जब भी आपके समक्ष वीडियो लाते हैं उसमें इस तरह के सरल प्रश्न तो आपको देखने के लिए मिलते ही हैं। तो अगर आप ध्यान से तैयारी करते हैं तो आपको इसका उत्तर आता ही होगा। तो जो अठारह का सही विकल्प होगा तो विकल्प ए, आलाखंड के रचयिता हैं आपके जगनिक, ठीक है। इसे आला गीत भी कहा जाता है, आलाखंड भी कहा जाता है। परमाल रासो का ही ये भाग है। परमाल रासो के पूछेंगे कि कौन है परमाल रासो के रचनाकार, तो ये जगनिक ही होंगे और आलाखंड के भी जगनिक ही होंगे, इसका ध्यान रखना है आपने। इसके पश्चात अगले प्रश्न को देखते हैं उन्नीस, कविवर बिहारी किस राजा के दरबारी कवि थे? तो चार विकल्प आपके समक्ष दिए गए हैं, इनमें जो सही होगा तो उसका चयन करना है। तो जो उन्नीस का जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प सी, राजा जयसिंह के दरबार में कवि बिहारी रहते थे। कौन? कविवर बिहारी या कवि बिहारी राजा जयसिंह के दरबार में रहते थे। और बिहारी के द्वारा बिहारी सतसई लिखी गई है, इसमें सात सौ उन्नीस दोहे संकलित है, ये भी ध्यान रखना है। और जो बिहारी हैं रीतिकाल के प्रमुख कवि के तौर पर जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, खुसरो किस प्रसिद्ध सूफी संत के शिष्य थे? तो जो सूफी कवि के तौर पर जो खुसरो जाने जाते हैं और किस प्रसिद्ध सूफी कवि के शिष्य थे खुसरो, तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा बीच का, निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया, सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा।
अगले प्रश्न को देखिएगा 21 इसमें आपसे पूछा गया है, इनमें से दामोदर शर्मा की कृति कौन सी है? चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें जो सही हो जाएगा तो वो हो जाएगा आपका विकल्प सी। उक्ति व्यक्ति प्रकरण है जो रचना, ये है आपकी दामोदर शर्मा की। अगला प्रश्न है बाईस, कवि वचन सुधा पत्रिका किस युग में प्रकाशित होती थी? तो जो कवि वचन सुधा पत्रिका है, ये किस युग में प्रकाशित होती थी? आपके भारतेंदु युग में ये प्रकाशित होती थी। अगर ये प्रश्न आपसे बने कि कवि वचन सुधा को किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता था तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा ही इसे प्रकाशित भी किया जाता था। अगला प्रश्न है तेईस, शुक्ल जी ने आदिकाल का नामकरण क्या दिया? ये भी आपको काफी बार बताता हूँ, ये प्रश्न काफी नॉर्मल है और पूछा भी जाता है। शुक्ल जी के द्वारा जो आदिकाल को नामकरण दिया था तो ये दिया गया था वीर गाथा काल। क्या नाम दिया था? वीर गाथा काल। जो वैसे तो शुक्ल जी के सारे ही नाम माने जाते हैं, जो हिंदी साहित्य के चार खंडों के लिए नामकरण दिए गए हैं, परंतु जो वीर गाथा काल है या फिर आदिकाल है, इसके लिए इनमें संदेह उत्पन्न होता है कि सिर्फ वीर गाथा ही उस समय की परंपरा या प्रवृत्ति नहीं रही है। तो कई बार ये भी प्रश्न बनता है कि आदिकाल को सर्वप्रथम आदिकाल नाम किसने दिया? तो आचार्य रामचंद्र, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। किसने? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने दिया था। इसके पश्चात अगला प्रश्न है, पर्दा कहानी का नायक कौन है? तो जो पर्दा कहानी का नायक है ये चौधरी पीरबख्श है। कौन? चौधरी पीरबख्श। इसके पश्चात अगला प्रश्न देखिएगा 25, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसकी रचना है? महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्न है, आगे परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो जो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास है ये डॉक्टर बच्चन सिंह की रचना होगी। किसकी? डॉक्टर बच्चन सिंह की। विकल्प ए यहाँ सही होगा। इसके पश्चात है अगला प्रश्न 26, लंबोदर किस समास का उदाहरण है? तो जो लंबोदर है ये समास पूछा गया है, किस समास का उदाहरण है ये? तो जो 26 का सही विकल्प हो जाएगा बहुब्रीहि समास का उदाहरण है लंबोदर, विकल्प ए। इसके पश्चात अगला प्रश्न है सताइस, रसखान के काव्य का आलंबन है। तो जो रसखान है भक्ति काल के प्रमुख कवि के तौर पर जाने जाते हैं ये, इनके जो काव्य का आलंबन था ये क्या था ये बताना है। तो सही विकल्प हो जाएगा भगवान श्री कृष्ण इनके काव्य के आलंबन थे। अगला प्रश्न देखिएगा 28, कबीर शब्द का अर्थ होता है, क्या होता है कबीर शब्द का अर्थ? तो जैसा कि आपको पता ही होगा कबीर शब्द का अर्थ होता है महान, विकल्प डी। अगला प्रश्न है जो रामचरित मानस है ये कितने कांडों में विभाजित है?
तो ये है आपके सात कांड में, ये भी ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है तीस, त्यागपत्र उपन्यास किस कोटि में रखा जाता है? ध्यान रखना है कि जो त्यागपत्र है ये उपन्यास विधा की रचना है और किस कोटि में इसे रखा जाएगा तो ये बताना है। तो ये रखा जाएगा आपके मनोवैज्ञानिक आत्मकथात्मक उपन्यास के तौर पर। अगर ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा त्यागपत्र उपन्यास किसका है तो ये जैनेन्द्र का होगा। फिर अगला प्रश्न इकतीस, प्रगतिशील लेखक संघ की अध्यक्षता मुंशी प्रेमचंद्र के द्वारा कब की गई थी? तो इकतीस का जो सही विकल्प होगा यहाँ विकल्प ए, 1936 में। अगर ये प्रश्न आपसे बनता कि प्रगतिशील लेखक संघ की जो दूसरी अध्यक्षता की गई थी किसके द्वारा की गई थी, तो ये डॉक्टर ठाकुर ठाकुर क्या नाम है उनका पूरा, ठाकुर रविंद्रनाथ, या फिर रविंद्रनाथ भी कह सकते हैं या फिर ठाकुर रविंद्रनाथ भी कह सकते हैं, जैसा भी ठीक लगे। और ये प्रश्न पूछा जाता है कई बार कि प्रगतिशील लेखक संघ जो 1936 में आया था इसकी अध्यक्षता कहाँ पर और किसके द्वारा की गई थी? मुंशी प्रेमचंद्र जी के द्वारा लखनऊ में की गई थी। फिर अगला प्रश्न देखिए बत्तीस, अनुवाद का समानार्थक शब्द कौन सा है? अनुवाद का समानार्थक शब्द कौन सा है? तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा तर्जुमा, विकल्प बी। अगला प्रश्न देखिएगा तैंतीस, लिप्यांतरण से अभिप्राय है, क्या अर्थ होता है लिप्या, लिप्यांतरण का? तो जो सही विकल्प हो जाएगा लिपि परिवर्तन, विकल्प सी। अगला प्रश्न देखिएगा चौंतीस, आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रारंभ किस कवि के साहित्य से हुआ? तो जो चौंतीस का सही विकल्प होगा आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रारंभ। नॉर्मल सी बात है, आधुनिक हिंदी साहित्य का के बारे में पूछा जा रहा है तो भारतेंदु युग से ही आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रारंभ माना जाता है। डी यहाँ सही होगा। अगला जो प्रश्न है, जिस भाषा से अनुवाद किया जाता है उसे क्या कहते हैं? जिस भाषा से, जिस भाषा से, ये है यहाँ पर, जिस भाषा से अनुवाद किया जाता है तो उसे कहा जाता है आपका स्रोत भाषा। अगर ये प्रश्न बनता है कि जिस भाषा में, से और में में फर्क है, अगर में में बात की जाएगी तो वो लक्ष्य भाषा होगी, से होगा तो स्रोत भाषा होगा। ये ध्यान रखना है, लफ्जों का सारा खेल है।
अगला प्रश्न देखिएगा, छत्तीस, हिंदी साहित्य के किस रचनाकार को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 तो ये मिला था आपका गीतांजलि श्री को। इनके किस रचना को या किस उपन्यास को? रेत समाधि जो इनका उपन्यास है, उसे ये पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है सैंतीस, संचारी भावों की संख्या कितनी है? तो जो संचारी भावों की संख्या मानी जाती है तैंतीस, विकल्प बी यहाँ सही होगा। अगला जो प्रश्न है अठतीस, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? तो जो ब्रह्म समाज है इसके संस्थापक के बारे में पूछा गया है, तो ये हो जाएँगे आपके विकल्प ए राजा राम मोहन राय, विकल्प ए यहाँ सही होगा। इसके पश्चात अगले प्रश्न को देखिएगा, इसमें पूछा गया है मुक्तिबोध का प्रथम प्रकाशित काव्य संग्रह कौन सा है? किस कवि की बात की जा रही है? मुक्तिबोध की। कौन सा प्रथम प्रकाशित काव्य संग्रह? प्रथम। तो जो उनतालीस का सही विकल्प होगा तो ये होगा चाँद का मुँह टेढ़ा है। चाँद का मुँह टेढ़ा है, विकल्प ए यहाँ सही होगा उनतालीस का। अगला प्रश्न देखिएगा, बाकी देखिए यहाँ पर अंधेरे में भूरी भूरी खाक धूल, ये जो तीनों रचनाएँ हैं ये मुक्तिबोध की ही होंगी, ये ध्यान रखना। ये तीनों की तीनों रचनाएँ किसकी हैं? मुक्तिबोध की हैं। अगला प्रश्न है हिंदी ग्रामर से, उपकार को भूलने वाला इसे क्या कहा जाता है जो उपकार को भूल जाता है? तो इसे कहा जाता है कृतघ्न, विकल्प ए सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न देखिएगा, अंगद का पांव निबंध के रचयिता कौन है? अंगद का पांव ये किस विधा की रचना है? निबंध विधा की रचना है। इसके रचनाकार कौन होंगे ये बताना है। तो इसके रचनाकार के तौर पर जाने जाते हैं श्रीलाल शुक्ल। जो श्रीलाल शुक्ल है इनके द्वारा लिखा गया था अंगद का पांव और ये निबंध विधा की रचना है। इसी के साथ साथ राग दरबारी जो उपन्यास है ये भी श्रीलाल शुक्ल के द्वारा ही लिखा गया है। काफी महत्वपूर्ण उपन्यास है, अक्सर परीक्षा में इसे पूछा जाता है। फिर अगला प्रश्न है बयालीस, फीचर किस प्रकार की विधा मानी जाती है? फीचर, तो बयालीस का सही विकल्प हो जाएगा यहाँ विषय प्रधान रचना मानी जाती है या फिर विषय प्रधान विधा मानी जाती है फीचर। अगला प्रश्न देखिए तरतालीस, यशपाल का पहला कहानी संग्रह कौन सा है? किसका? यशपाल का पहला कहानी संग्रह पिंजरे की उड़ान।
पिंजरे की उड़ान है, इनका पहला काव्य संग्रह, ठीक है। और ये कब प्रकाशित किया गया था? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर उन्नीस सौ उनतालीस में। यहाँ पर देखिए कितने प्रश्न आपके निकल जाते हैं। पहला प्रश्न तो ये निकलेगा कि यशपाल का पहला कहानी संग्रह कौन सा है? तो ये है पिंजरे की उड़ान। दूसरा प्रश्न ये बनेगा कि पिंजरे की उड़ान किस विधा की रचना है? तो ये कहानी विधा की रचना है। तीसरा प्रश्न ये बनेगा कि इसका प्रकाशन वर्ष कब का है? उन्नीस सौ उनतालीस का है। तो इस तरह से ध्यान रखना है, प्रश्न घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं। अगला जो प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, प्रभा खेतान ने किस विषय पर स्नातकोत्तर की उपाधि प्राप्त की थी? जो प्रभा खेतान है, इनके द्वारा स्नातकोत्तर की गई थी किस विषय में? दर्शन शास्त्र में। विकल्प सी यहाँ सही होगा चवालीस का। अगले प्रश्न को देखिएगा पैंतालीस, घासी राम कोतवाल नाटक मूलतः किस भाषा में लिखा गया है? घासी राम कोतवाल मूलतः किस भाषा में लिखा गया है? तो सही विकल्प बताइएगा पैंतालीस का। ये जो मूलतः भाषा में लिखा गया था, मराठी भाषा में इसे लिखा गया है। सी यहाँ सही होगा। अगला प्रश्न देखिए छियालीस, आचार्य शुक्ल के निबंध संग्रह का क्या नाम है? ये भी काफी महत्वपूर्ण रचनाकार के तौर पर जाने जाते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। निबंध सम्राट इन्हें कहा जाता है, आलोचना के तौर पर भी इन्हें सम्राट के तौर पर ही जाना जाता है। तो जो सही विकल्प होगा यहाँ पर चिंतामणि। जो चिंतामणि निबंध संग्रह है ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पर देखिएगा, ये भी याद रखना है आपने कि जो एक इनका काफी प्रसिद्ध निबंध संग्रह है, कौन सा, क्या नाम है उसका, कविता क्या है। ये काफी पूछा जाता है कि कविता क्या है, किसका निबंध है, तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है और ये चिंतामणि भाग एक में संकलित है। इसी के साथ ये भी आपने ध्यान रखना है कि जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उन्नीस सौ उनतीस जिसका प्रकाशन वर्ष है, ये हिंदी साहित्य के तौर पर एक ऋण माना जाता है ये इतिहास, और ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा ही लिखा गया है। इसी के साथ देखिए अशोक के फूल, कुटज, ये जो प्रमुख निबंध है ये होंगे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के, ये भी ध्यान रखना है आपने। अगला जो प्रश्न है सैंतालीस, किस भारतीय विद्वान ने अनुवाद और भाषांतर को पर्याय शब्द माना? अनुवाद और भाषांतर को किस भारतीय विद्वान ने पर्याय शब्द माना? किस भारतीय विद्वान ने अनुवाद और भाषांतर को पर्याय शब्द माना? तो जो सैंतालीस का सही विकल्प होगा डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के द्वारा ये माना गया था, विकल्प सी यहाँ सही होगा।
अगला जो प्रश्न है अड़तालीस, इसमें क्या पूछा गया है? संस्कार उपन्यास के रचयिता कौन है? तो जो संस्कार उपन्यास है इसके रचनाकार होंगे यू आर अनंतमूर्ति, विकल्प ए यहाँ सही होगा। फिर देखिए आगे बढ़ने से पहले फिर से आपको बता देता हूँ, अगर अभी तक आप हमारे ऑनलाइन पेड बैच के साथ नहीं जुड़े हैं, आप लोग अगर पीजीटी हिंदी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पीजीटी हिंदी की, तो आप जुड़ सकते हैं। इसके साथ जुड़ने के लिए आपको व्हाट्सएप करना है eight two one nine three one two one two nine जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर व्हाट्सएप करके आप पीजीटी हिंदी से संबंधित कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं और नोट्स भी आपको इसके मिल जाएँगे। इसके संबंध में जानकारी चाहिए तो इसके संबंध में भी आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। प्रश्न है उनचास, महादेवी वर्मा को 1956 में कौन सी राष्ट्रीय उपाधि दी गई थी? तो जो सही विकल्प होगा तो वो होगा आपका पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्म विभूषण नहीं पद्म भूषण दिया गया था महादेवी वर्मा को 1956 में। ध्यान रखना है, ये पूछा जाएगा कि 1956 में किसे पद्म भूषण से नवाजा गया था, तो ये महादेवी वर्मा थी। अगला प्रश्न है पचास, हजारी प्रसाद द्विवेदी का देहांत कब हुआ था? तो जो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं इनके देहांत की बात की जाए तो सही विकल्प यहाँ पर होगा उन्नीस सौ उन्नासी में। अगर इनके जन्म का पूछा जाता तो 1907 इनका जन्म वर्ष माना जाता है। अगला प्रश्न देखिए इक्यावन, काल के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पर काल दिए गए हैं, उन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। कौन सबसे पहले काल आया था इसके बारे में आपको पता ही होगा। जैसे कि देखिए भारतेंदु युग है, प्रयोगवाद है, रीतिकाल है या छायावाद है। नॉर्मल सी बात है, सबसे पहले आदिकाल आएगा, आदिकाल के बाद भक्ति काल आएगा, भक्ति काल के बाद रीतिकाल आएगा, रीतिकाल के बाद क्या आएगा? तो रीतिकाल के बाद आपका भारतेंदु युग आएगा, भारतेंदु युग के बाद कौन सा काल आएगा? भारतेंदु युग के बाद आपका आएगा छायावाद, छायावाद के पश्चात प्रयोगवाद। तो जो सही विकल्प यहाँ पर 51 का होगा तो वो हो जाएगा आपका विकल्प डी। इसके पश्चात अगला प्रश्न देखिएगा 52, निम्नलिखित रचनाओं को रचनाकाल के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर सूफी, जो सूफी संत थे उनके द्वारा कुछ रचनाएँ लिखी गई थी, उन्हें काल के अनुसार रखना था। तो जो बावन का सही विकल्प होगा तो वो होगा आपका सबसे पहले जो रचना आएगी चंदायन, उसके पश्चात मृगावती, फिर पद्मावत, फिर अनुराग बांसुरी। ठीक है, ये क्रम याद रखना है आपने।
अगले प्रश्न को देखिएगा, तिरपन। रुकोगी नहीं यात्रा रुकोगी नहीं राधिका, शेष यात्रा। ये जो किसकी रचना है, पहला प्रश्न तो ये बनेगा। तो ये होगा उषा प्रियंवदा की ये रचनाएँ हैं। फिर ये प्रश्न पूछा जाएगा कि किस विधा की रचना है तो उपन्यास विधा की रचना है तो ए यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। अगला जो प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, इसमें देखिएगा मिलान करना है, कौन सी रचना किसकी है ये बताना है। जैसे कि पेन कहाँ है, पेन से बता देते हैं। अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काज, दास मलूका कहे गए सबके दाता राम। सरल सी पंक्ति है, मलूक दास की ये पंक्ति हो जाएगी। इसके पश्चात जो देखिए, अगर मलूक दास की पंक्ति मिल रही है, चार का दो कहाँ है तो विकल्प ए में ही चार का दो है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा फिफ्टी फोर का तो वो हो जाएगा फिफ्टी फोर का सही विकल्प ए। बाकी के भी मिला लेते हैं, आसान ही है। रवि शशि नखत दी, दी ही वो ही ज्योति, तो ये किसकी हो जाएगी, जायसी की। रवि शशि नखत दिए ही वो ही ज्योति, जायसी की ये पंक्ति हो जाएगी। फिर है प्रभु जी तुम चंदन हम मोरा, क्या है, प्रभु जी तुम चंदन बन हम मोरा, तो दूसरे का जो सही हो जाएगा रैदास की ये पंक्ति होगी, रैदास की। अगला है काहे को ना लीनी तू कुम्हलानी, ये पंक्ति किसकी है, तो ये हो जाएगी आपकी कबीर दास की। इस प्रकार से ये क्रम यहाँ पर सही हो जाएगा, आप मिलाकर इन्हें नोट कर सकते हो। सही विकल्प यहाँ पर विकल्प ए हो जाएगा। फिर अगले प्रश्न को देखिएगा 55, इसमें क्या पूछा गया है, तो इसमें आपसे पूछा गया है रास पंचाध्यायी के रचयिता कौन माने जाते हैं, रास पंचाध्यायी। तो सही विकल्प हो जाएगा 55 का रास पंचाध्यायी है आपके नंददास की रचना। जो नंददास है ये छायावाद के प्रमुख कवियों के अंतर्गत आते हैं, सबसे कनिष्ठ भी हैं और महत्वपूर्ण भी हैं। तो देखिएगा जो छायावाद, छायावाद नहीं अष्टछाप कह रहा था मैं यहाँ पर, छायावाद निकल गया। जो अष्टछाप के प्रमुख कवियों के तौर पर जाने जाते हैं ये। अष्टछाप में कितने कवियों को संकलित किया जाता है, आठ। सबसे वरिष्ठ कौन है, तो सबसे वरिष्ठ है कुंभन दास और सबसे कनिष्ठ है नंददास। अगर ये प्रश्न पूछा जाए कि जो नंददास है ये क्या इन्होंने भ्रमर गीत की रचना की थी, क्या ये भ्रमर गीत परंपरा के अंतर्गत आते हैं, तो हाँ जी, इन्होंने भी भ्रमर गीत नामक एक रचना लिखी है, ये भी ध्यान रखना है। अगर ये प्रश्न पूछा जाएगा कि अष्टछाप की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो ये बलवाचार्य जी के पुत्र थे विठलनाथ, उनके द्वारा की गई थी। अगर ये प्रश्न पूछा जाए कि अष्टछाप में विठलनाथ के सक, विठलनाथ के शिष्यों की संख्या कितनी है? तो चार है। चार बल्लभाचार्य जी के शिष्यों की संख्या है, चार विठलनाथ जी के शिष्यों की संख्या है। अगला प्रश्न है छप्पन, भ्रमर गीत का मूल प्रेरणा स्रोत कौन सा पुराण है? जो ये भ्रमर गीत है, ये तो सूरदास जी की रचना है। इसका मूल प्रेरणा स्रोत पूछा गया है तो ये होगा आपका कौन सा? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर श्रीमद् भागवत पुराण। सी यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सतावन, पुष्टि मार्ग का संबंध किस संप्रदाय से है? जो पुष्टि मार्ग है, ये पूछा गया है इसका संबंध किस मार्ग से होगा, किस संप्रदाय से होगा? तो सही विकल्प होगा बल्लभ संप्रदाय के साथ संबंधित है पुष्टि मार्ग, ठीक है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो पुष्टि मार्ग है, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो बल्लभाचार्य जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और जो पुष्टि मार्ग है, बल्लभ संप्रदाय से संबंधित है। पुष्टि मार्ग में कितने प्रमुख कवियों को माना जाता है? तो ये अष्टछाप के जो कवि हैं, उन्हें ही पुष्टि मार्ग के अंतर्गत माना जाता है, ये भी ध्यान रखना है आपने। तो दोस्तों, कुछ इस प्रकार से आज का ये हमारा लेक्चर था। मुझे पूर्ण आशा है कि ये आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा और जो हमारी 5000 प्लस प्रश्नों की सीरीज है, उसी के अंतर्गत इसे लिया गया है। जो भी आपको महत्वपूर्ण प्रश्न लगे, जो आपको नहीं आते थे, उन्हें आपने अपनी कॉपी पे अवश्य नोट करना है, ताकि आपका स्वयं का एक क्वेश्चन बैंक तैयार हो सके और आप वहीं से रिवीजन करते रहें। बाकी किसी प्रश्न पर डाउट रहता है तो आप बेझिझक व्हाट्सएप कर सकते हैं, जो नंबर मैंने आपको बताया, या कमेंट कर सकते हैं। अगर अभी तक जो आपको बताया था व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में एनरोल नहीं हुए तो उनमें भी एनरोल हो सकते हैं और फेसबुक पेज जो है उसमें भी जुड़ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अवश्य लाइक करिएगा। इसका टारगेट हमने स्थापित कर दिया है, 100 लाइक आपने जल्द से जल्द कंप्लीट कर लेने हैं। तो ठीक है, तो यहाँ पर अब अपनी वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।